देवास से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर उज्जैन रोड टॉकीज के सामने पेट्रोल पंप पर लट्ठ चलते हुए नजर आए हैं, क्योंकि पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने ग्राहक को लट्ठ से उसकी पिटाई की है। पेट्रोल कम डालने की बात को लेकर विवाद हुआ, जो इतना ज्यादा बढ़ गया कि पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने ग्राहक की लट्ठ से काफी पिटाई की है। पेट्रोल पंप कर्मचारियों ने अपने ही ग्राहक पर लट्ठ चलाए हैं। देवास की सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र का यह मामला है, जहां पर उज्जैन रोड टॉकीज के सामने पेट्रोल पंप पर पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने ग्राहक के साथ मारपीट की, ग्राहक को लट्ठ से उसकी पिटाई की, जो ग्राहक पिटाई के बाद बहुत ज्यादा गंभीर रूप से घायल बताया जा रहा है। उज्जैन रोड टॉकीज के सामने का ये हादसा है, जहां देवास में साथ ही पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने मिलकर ग्राहक की लट्ठ से पिटाई की। बता दें, पेट्रोल कम डालने की बात को लेकर यह विवाद हुआ था, जो विवाद इतना बढ़ गया कि पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने मिलकर ग्राहक की बुरी तरह से पिटाई की है। ये देवास से इस वक्त की बड़ी खबर है, जहां पर उज्जैन रोड टॉकीज के सामने पेट्रोल पंप पर लट्ठ चलते हुए नजर आए हैं, क्योंकि पेट्रोल पंप के कर्मचारियों और ग्राहक के बीच में विवाद हुआ और ये विवाद आपको बता रहे इतना बढ़ गया कि पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने ग्राहक की जोरदार पिटाई की है। पिटाई के बाद ग्राहक गंभीर रूप से घायल बताया जा रहा है। बता दें कि का पेट्रोल कम डालने की बात को लेकर ये विवाद भड़का और ये विवाद पेट्रोल कम डालने का इतना बढ़ गया कि वहां पर हाथापाई होने लगी, जिसके बाद पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने ग्राहक की लट्ठ से पिटाई की है और ये पिटाई होने के बाद ग्राहक गंभीर रूप से भी घायल बताया जा रहा है। देवास की सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र का यह मामला है।